नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
दरोगा संध्या टोपनो मौत मामले में एसआईटी गठित। दरोगा संध्या टोपनो मौत मामले को लेकर रांची पुलिस एक्शन में है। एसएसपी किशोर कौशल ने सिटी एसपी अंशुमान कुमार के नेतृत्व में एसआईटी का गठन किया है। टीम में हटिया डीएसपी राजा मित्रा, धुरवा थाना प्रभारी प्रवीण कुमार, जगन्नाथ थाना प्रभारी अरविंद सिंह, तुपुदाना ओपी प्रभारी कन्हैया सिंह को शामिल किया गया है। टीम को जांच कर जल्द रिपोर्ट देने को कहा गया है। बता दें, मवेशी तस्करों ने मंगलवार की देर रात करीब डेढ़ बजे रांची के तुपुदाना ओपी क्षेत्र अंतर्गत होलहुंडू में चेकिंग कर रही महिला दरोगा संध्या टोपनो को पिकअप वैन से कुचल दिया। इसके बाद घसीटते हुए करीब 100 मीटर तक ले गया। सिर व सीने में चोट लगने के कारण संध्या की मौके पर ही मौत हो गई। उधर घटना के बाद संध्या को रिम्स ले जाया गया, जहां चिकित्सकों ने उन्हें मृत घोषित कर दिया। धक्का मारने के बाद पिकअप वैन का रिंग रोड के पास चक्का ब्लास्ट कर गया और वह पलट गया। वाहन का पीछा कर रही पुलिस गाड़ी ने पिकअप वैन और उनके चालक को गिरफ्तार कर लिया है। Jharkhand के सरकारी स्कूलों के पोशाक का रंग बदला। राज्य के सरकारी स्कूलों के बच्चों की पोशाक के रंग अब बदल जाएंगे। Jharkhand शिक्षा परियोजना की ओर से इस संबंध में सभी जिलों को दिशा निर्देश भेज दिया गया है। परियोजना की ओर से जिलों को भेजे गए पत्र में कहा गया है कि शैक्षणिक सत्र 2022-23 से नए रंग की पोशाक उपलब्ध कराए जाएंगे। जिले को भेजे गए पत्र में कहा गया है कि फिलहाल स्वेटर का रंग निर्धारित नहीं किया गया है। स्वेटर का रंग निर्धारित होने के बाद जिलों को अलग से जानकारी दी जाएगी। उल्लेखनीय है कि पोशाक के लिए जिलों को राशि भी उपलब्ध करा दी गई है। राज्य में इससे पहले वर्ष 2015-16 में पोशाक के रंग में बदलाव किया गया था। वर्तमान में बच्चों की पोशाक में पैंट का रंग मैरून व शर्ट का क्रीम कलर था। बच्चे वर्तमान में इसी रंग की पोशाक पहनते थे। बाबा मंदिर में छह दिनों में छह लाख श्रद्धालुओं ने किया जलार्पण। श्रावणी मेला का सफल संचालन हो रहा है। श्रावणी मेले में पिछले छह दिनों में पाँच लाख पचासी हजार श्रद्धालुओं ने बाबा धाम आकर बाबा मंदिर में जलार्पण किया। वहीं पिछले पाँच दिनों में बाबा मंदिर सहित विभिन्न स्रोतों से आय तीन करोड़ पार कर गया है। अब प्रशासन की निगाह दूसरी सोमवारी की व्यवस्था पर है। सारी तैयारी को और अधिक मजबूत किया जा रहा है। उक्त जानकारी डीसी मंजूनाथ भजंत्री ने आर मित्रा प्रांगण में बने मीडिया सेंटर में आयोजित प्रेस वार्ता में दी। उन्होंने बताया है कि पिछले छह दिनों में पाँच लाख पचासी हजार नौ सौ बयालीस कांवरियों ने जलार्पण किया, जिसमें आंतरिक अर्घा के चार लाख उनचालीस हजार छिहत्तर और बाह्य अर्घा से एक लाख अड़तीस हजार तीन सौ आठ श्रद्धालुओं ने जलार्पण किया है।
Jharkhand में भारी संख्या में होगी शिक्षकों की नियुक्ति। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग की उच्च स्तरीय बैठक में शिक्षक नियुक्ति, मॉडल स्कूलों के संचालन और सरकारी विद्यालयों में आईसीटी कार्यक्रमों की समीक्षा की। इस मौके पर सीएम ने क्वालिटी एजुकेशन और शिक्षक नियुक्ति प्रक्रिया में तेजी लाने का निर्देश दिया है। समीक्षा बैठक में सरकारी विद्यालयों में आधुनिक तरीके से बच्चों की पढ़ाई सुनिश्चित कराने के निर्देश के साथ साथ जिन विद्यालयों में स्मार्ट क्लास से पढ़ाई की व्यवस्था है, वहां सॉफ्टवेयर और ई कंटेंट को नियमित रूप से अपडेट करने को कहा गया। बता दें, बैठक में विभागीय अधिकारियों ने बताया कि वर्तमान में नौ सौ चौहत्तर विद्यालय में आईसीटी लैब लगाए जा चुके हैं। इस वर्ष के अंत तक 920 विद्यालयों में इसे चालू कर दिया जाएगा। छठी जेपीएससी नियुक्ति विवाद। छठी जेपीएससी नियुक्ति को लेकर Jharkhand हाईकोर्ट के आदेश के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में दाखिल एसएलपी पर सुनवाई हुई। जस्टिस अजय रस्तोगी और जस्टिस सी टी रवि कुमार की खंडपीठ में सुनवाई के दौरान प्रार्थी की ओर से बहस पूरी कर ली गई है। अब 26 जुलाई को प्रतिवादियों की ओर से बहस की जाएगी। इस बीच राज्य सरकार की ओर से शपथ पत्र दाखिल कर कहा गया है कि संशोधित परिणाम के बाद नौकरी से बाहर हुए 60 अभ्यर्थियों को समायोजित नहीं किया जा सकता। राज्य सरकार के पास वर्ष 2021 में मात्र 38 पद ही रिक्त हैं, ऐसे में उन्हें समायोजित करना असंभव है। Jharkhand के सरकारी स्कूल से हटाए गए उर्दू शब्द। Jharkhand की राजधानी रांची के ओरमांझी के मुस्लिम बहुल्य गांव में सरकारी विद्यालय के नाम के साथ लिखा उर्दू शब्द पर जिला शिक्षा विभाग द्वारा कार्रवाई करते हुए विद्यालय में लिखा उर्दू शब्द हटा लिया गया है। बता दें, विभाग के निर्देश पर विद्यालय की एचएम अर्चना कुमारी ने काले रंग के पेंट से उर्दू शब्द हटवा दिया। इसके अलावा विद्यालय की प्रबंध समिति को तीन दिन के अंदर भंग कर प्रबंध समिति का पुनर्गठन करने का भी निर्देश दिया गया है। इसमें कहा गया है कि पुनर्गठित समिति में पुरानी समिति का कोई भी सदस्य शामिल नहीं होना चाहिए। इससे पूर्व इससे संबंधित समाचार छपने के दूसरे दिन ही प्रखंड शिक्षा प्रसार पदाधिकारी निर्मला प्रजापति द्वारा एक जांच टीम गठित कर नवसृजित प्राथमिक विद्यालय चांदनगर बरवे की जांच पड़ताल की गई थी। महिला दरोगा संध्या टोपनो को रांची पुलिस लाइन में दी गई अंतिम सलामी। राजधानी रांची स्थित तुपुदाना ओपी की महिला दरोगा संध्या टोपनो का पोस्टमार्टम कर पुलिस को शव सौंपा गया। पुलिस शव को लेकर पुलिस लाइन अंतिम सलामी के लिए निकली, जहां पर दरोगा संध्या टोपनो को अंतिम सलामी दी गई। इस मौके पर कई पुलिस अधिकारी मौजूद रहे। बता दें, रिम्स पोस्टमार्टम हाउस में सुबह से ही 2018 बैच के अन्य दरोगा मौजूद रहे, जो लगातार इस घटना की निंदा कर रहे थे। इस जाबाज दरोगा को याद कर सभी की आंखें नम हो गई थी। मालूम हो कि बुधवार सुबह करीब तीन बजे पशु तस्करों ने एक पिकअप वैन से दरोगा को कुचलकर मार डाला था।
पंकज मिश्रा छह दिनों के ईडी रिमांड पर। मनी लॉन्ड्रिंग समेत पत्थर खनन से जुड़े मामले के आरोप में गिरफ्तार जेएमएम नेता पंकज मिश्रा को प्रवर्तन निदेशालय ने छह दिनों के रिमांड पर लिया है। पीएमएलए के विशेष न्यायाधीश ने पंकज मिश्रा को चौदह दिनों के न्यायिक हिरासत में भेजने का आदेश दिया। साथ ही ईडी के आवेदन पर सुनवाई के बाद उसे छह दिनों के पुलिस रिमांड पर देने का आदेश दिया। न्यायिक कार्रवाई पूरी होने के बाद उसे होटवार जेल भेज दिया गया। बीमार होने की वजह से उसे जेल अस्पताल में रखा गया है। ईडी द्वारा 21 जुलाई से उसे रिमांड पर लेकर पूछताछ किए जाने की संभावना है। उसे 26 जुलाई को कोर्ट में फिर पेश किया जाएगा। गढ़वा में बनेगा विमेंस कॉलेज। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने दो अहम फैसले लिए हैं। दोनों फैसले जनता के हित में है। बता दें, उन्होंने नीलांबर पीताम्बर यूनिवर्सिटी के तहत गढ़वा में विमेंस कॉलेज के निर्माण की स्वीकृति देते हुए महिलाओं के शिक्षा के प्रति गंभीरता से अवगत कराया। इसके अतिरिक्त उन्होंने अपने दूसरे फैसले से यह सिद्ध कर दिया है कि सरकार का भ्रष्टाचार के खिलाफ जीरो टॉलरेंस पर विश्वास रखती है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने वित्तीय वर्ष 2022-23 में नीलांबर पीताम्बर विश्वविद्यालय पलामू के तहत महिला महाविद्यालय गढ़वा के निर्माण की स्वीकृति दे दी है। इसके लिए तेरह करोड़ इकसठ लाख सत्तर हजार सात सौ रुपये की प्रशासनिक स्वीकृति प्रदान की है। गुमला के अनाथ भाई बहन के घर पहुँचा प्रशासन। अनाथ भाई बहन की खबर छपते ही सरकार हरकत में आई है। मंत्री चंपई सोरेन ने मामले में स्वतः संज्ञान लिया है। बता दें, रायडीह प्रखंड प्रशासन बच्चों के घर पहुँचे, खाने पीने के लिए अनाज दिया। बीडीओ ने 2000 की मदद भी की। वहीं समाज सेवियों ने भी बच्चों को मदद की। समाज सेवी सह भाजपा के प्रदेश वरिष्ठ नेता विनय कुमार लाल बच्चों के घर गुमला जिला के रायडीह ब्लॉक स्थित केमटे खुरसुता गांव पहुँचे, जहां उन्होंने अनाथ बच्चों से मिलकर सुख दर्द जाना, साथ ही मदद स्वरूप खाद्य सामग्री, कपड़े, चावल भेंट किया। जामताड़ा में मिला नीले रंग का अनोखा शैवाल। राजधानी के करमटोली निवासी और सेंट्रल नेशनल हार्बेरियम कोलकाता में कार्यरत वैज्ञानिक डॉक्टर आर के गुप्ता ने एल्गल फ्लोरा ऑफ झारखंड शीर्ष से एक पुस्तक लिखी है। यह पुस्तक राज्य के 24 जिलों में मिलने वाले शैवालों पर किए गए शोध पर आधारित है। इसमें एक विशिष्ट शैवाल की प्रजाति, उसके गुण और विशेषताओं का उल्लेख है, जो नग्न आंखों से नहीं दिखाई देता। डॉक्टर गुप्ता ने स्वयं इस शैवाल की खोज की है। नीले रंग का यह शैवाल उन्हें जामताड़ा के शमशान घाट के पास स्थित कुंड में मिला। उन्होंने इसे जोहानिस पित्सिया देसिकाचारी नाम दिया है। यह नाम शैवाल पर अब तक सबसे ज्यादा काम करने वाले प्राध्यापक प्रोफेसर डॉक्टर टीवी देसिकाचारी के नाम पर रखा गया है।
पलामू में पचास हजार पीएम आवास लंबित, राशि वसूली का निर्देश। पलामू जिले में वर्ष 2016 से लेकर 2022 में एक लाख उनसठ हजार एक सौ बावन प्रधानमंत्री आवास योजना की स्वीकृति मिली है, जिसमें एक लाख आठ हजार तीन सौ तिरानवे आवास का यूनिट पूर्ण हो चुका है, जबकि पचास हजार सात सौ उनसठ आवास योजना लंबित है। जानकारी के मुताबिक पीएम आवास के लाभुकों ने प्रथम किस्त की राशि लेने के बाद निर्माण कार्य शुरू नहीं किया है। प्रशासन ने उन लाभुकों को आवास का निर्माण करने के लिए प्रेरित किया, फिर भी लाभुक आवास निर्माण के प्रति दिलचस्पी नहीं दिखाया। आखिरकार प्रशासन ने वैसे लाभुकों को चिन्हित कर राशि रिकवरी करने का निर्णय लिया है। बता दें, जिला प्रशासन के निर्णय के आलोक में पांकी प्रखंड के तीन पंचायत के ग्यारह लाभुकों से राशि रिकवरी की गई है। Jharkhand में नौकरी के लिए दसवीं बारहवीं Jharkhand से पास अनिवार्य पर सुनवाई। Jharkhand हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस डॉक्टर रवि रंजन और जस्टिस एस एन प्रसाद की खंडपीठ में जेपीएससी परीक्षा नियुक्ति में दसवीं और बारहवीं की परीक्षा राज्य के संस्थान से उत्तीर्ण होने की शर्त के खिलाफ दाखिल याचिका पर सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान प्रार्थी की ओर से अधिवक्ता अजीत कुमार ने कहा है कि राज्य सरकार बार बार समय लेकर मामले को लटकाना चाहती है, जबकि इस मामले में सरकार की ओर से नियुक्ति प्रक्रिया में तेजी कर दी गई है। नियुक्ति नियमावली में दसवीं और बारहवीं की शर्त लगना पूरी तरह से गैरवाजिब है। इसकी वजह से कई अभ्यर्थी नियुक्ति प्रक्रिया से वंचित हो गए हैं। पशु तस्करों का अंतर्राष्ट्रीय नेटवर्क। Jharkhand में पशु तस्करी का धंधा करोड़ों रुपए का है। अधिकतर चेक नाके तक इस धंधे में सेट हैं। यहाँ रिश्वत तय है, जहाँ से ये तस्कर पशुओं को लेकर आसानी से निकल जाते हैं। बता दें, जहाँ रिश्वत की राशि नहीं मिलती है या फिर जहाँ रात्रि गश्त में कोई ईमानदार पुलिस अधिकारी कर्मी की ड्यूटी होती है, वहाँ ऐसे तस्करों को परेशानी हो जाती है, जिसका परिणाम यह होता है कि उस नाके का अधिकारी जान जोखिम में डालकर ऐसे तस्करों का पीछा करता है या फिर उन्हें घेरने का प्रयास करता है। ऐसी ही परिस्थितियों में आए दिन इसकी घटना, दुर्घटना या हत्या जैसी वारदात होती है। आईएएस पूजा सिंघल मामले में 22 किरदार, 36 करोड़ जब्त। मनरेगा घोटाले में मनी लॉन्ड्रिंग के तहत शुरू हुई ईडी की जांच अवैध खनन तक पहुंच गई है। इस दरमियान अब तक ईडी ने दोनों ही मामले में 22 लोगों से पूछताछ किया, जिसमें सात आरोपित सलाखों के भीतर पहुंचा दिए गए हैं। इनमें तीन आरोपित निलंबित आईएएस अधिकारी पूजा सिंघल का प्रकरण शुरू होने के बाद गिरफ्तार हुए हैं, जिसमें पूजा सिंघल के अलावा उनके चार्टर्ड अकाउंटेंट सुमन कुमार और अब मुख्यमंत्री के बरहेट विधानसभा क्षेत्र के विधायक प्रतिनिधि पंकज मिश्रा शामिल हैं।
रक्षाबंधन पर गोबर की राखी सजेगी भाई की कलाई पर। रक्षाबंधन का त्यौहार आने ही वाला है, बाजार भी रंग बिरंगी राखियों से सजने लगे हैं। ऐसे में जब स्वदेशी उत्पाद की बात होती है तो उसमें शहर की सीमा पांडे का नाम पहले आता है। बता दें, सीमा इस बार भी गोबर से राखी बना रही हैं, जिसके अंदर गेंदा, अपराजिता, तुलसी समेत अन्य फूलों के बीज डाले जा रहे हैं। त्यौहार के बाद जब यह राखी गमले या बगीचे में रखी जाएगी तो लगातार पानी डालने से इसके अंदर से फूल के पौधे निकलेंगे। ये पौधे न केवल घर व बगीचा की सुंदरता बढ़ाएँगे, बल्कि भाई बहन के प्यार की याद भी दिलाएँगे। लातेहार में पुल निर्माण कार्य में लगे मशीन को लगाई आग। Jharkhand के लातेहार जिले में सदर थाना क्षेत्र के केंडू गाँव में विशेष प्रमंडल विभाग से 60 लाख रुपए की लागत के बन रहे पुल के कार्यस्थल पर मंगलवार की रात अज्ञात अपराधियों ने धावा बोलते हुए मिक्सर मशीन को आग के हवाले कर दिया। गाँव के ग्रामीणों के अनुसार एक बाइक में तीन की संख्या में आकर घटना को अंजाम देकर फरार हो गए। पुल का कार्य करा रहे मुंशी मनोहर साहू के द्वारा इसकी सूचना तुरंत संवेदक को दी। संवेदक अशोक कुमार गुप्ता ने घटनास्थल पर पहुंचकर पूरे घटना के बारे में जानकारी ली। गिरिडीह जेलर को निशाना बनाकर वाहन पर फायरिंग। केंद्रीय कारा के जेलर के वाहन पर फायरिंग की गई है। बताया जा रहा है कि निशाना बनाकर दो अपराधियों ने गोली चलाई है। इस घटना में जेलर बाल बाल बच गए हैं। घटना के बाद एसडीपीओ अनिल कुमार सिंह व इंस्पेक्टर विनय कुमार राम मौके पर पहुँचे और मामले की छानबीन की। घटना के कारणों का अभी तक पता नहीं लग पाया है। बता दें, जेलर के वाहन पर गोलीबारी के इस मामले के बारे में बताया जा रहा है कि बुधवार की दोपहर अपनी वाहन पर सवार होकर जेलर गुजर रहे थे। डंडाडीह पुल को क्रॉस कर थोड़ा आगे गए ही थे कि अचानक बाइक सवार अपराधियों ने गोली चला दी। इस घटना को लेकर इलाके में दहशत फैल गई है। कोडरमा में झोला छाप नर्स को पुलिस ने किया गिरफ्तार। कोडरमा जिला अंतर्गत झुमरी तिलैया थाना क्षेत्र के पानी टंकी शमशान घाट रोड में अवैध रूप से एक मकान में नर्सिंग होम का रूप देकर गर्भवती महिला का प्रसव कराने के दौरान नवजात की मौत का मामला सामने आया है। घटना के बाद परिजनों ने हंगामा शुरू किया तो सूचना पर तिलैया थाना के प्रभारी इंचार्ज सोनी प्रताप दल बदल के साथ मौके पर पहुँचे और मामले की जानकारी ली। पूरे मामले में झोलाछाप डॉक्टर के रूप में काम करने वाली नर्स एवं उसके सहयोगी पर प्रसव और ऑपरेशन कराने का आरोप लगा है। पुलिस ने आरोपी महिला को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है। गुमला पुलिस ने नक्सलियों के हथियार किया बरामद। गुमला पुलिस ने भाकपा माओवादी के खिलाफ बड़ी सफलता हासिल की है। पुलिस ने माओवादियों द्वारा छिपा कर रखा गया हथियार और गोला बारूद बरामद किया है। हथियार और गोला बारूद को एक पेड़ की खोह में छिपा कर रखा गया था। हथियार और गोला बारूद बरामद करने के बाद गुमला और लातेहार जिला के सात नामजद सहित 20 से 25 अन्य माओवादियों के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज किया गया है। धन्यवाद।